अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा java सीरीज़ का लेक्चर नंबर 4 है और इस लेक्चर के अंदर हम बेसिकली बात करने वाले हैं if else statement के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो शेयरिंग लाजमी करिएगा। इससे पहले मैंने आप लोगों के लिए सी प्लस प्रोग्रामिंग का जो है वो पूरा कोर्स जो अपलोड कर दिया है। उसके अलावा front end web development C S two zero two जो है उसके लेक्चर भी मैंने जो है वो 3-4 बनाए थे। उसके बाद एग्जाम का रिजल्ट आ गया था और मैं उसके बाद वाला लेक्चर जो अपलोड नहीं कर पाया था, लेकिन अभी हम लोग अगेन से स्टार्ट कर रहे हैं ये कोर्स भी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि भी इस कोर्स को भी साथ में लर्न कर सकें। अब काफ़ी लोग जो होते हैं प्रोग्रामिंग के अंदर इंटरेस्टेड होते हैं, काफ़ी लोग जो होते हैं वेब के अंदर इंटरेस्टेड होते हैं। जो लोग वेब के इंटरेस्ट अंदर इंटरेस्टेड हैं वो मेरा ये वाला कोर्स जो है वो वॉच कर सकते हैं, और जो लोग प्रोग्रामिंग के अंदर इंटरेस्टेड हैं वो ये java वाला कोर्स जो है वो वॉच कर सकते हैं। तो देखें, सबसे पहले हम लोग प्रैक्टिकली समझते हैं कि if else statement जो होती क्या है, और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कोडिंग के अंदर हमें इसका यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक शीट जो है वो ओपन कर लेता हूँ और सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि if else statement जो है वो कहते किसे हैं। देखें, हमारी जो if else statement होती है इसे कंडीशनल स्टेटमेंट भी कहा जाता है कि जब हमारे पास एक स्टेटमेंट के अंदर मल्टीपल कंडीशंस आ जाएं वहाँ पे हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं अपने if else statement का। सपोज करें आपको एक क्वेश्चन दिया गया है कि फाइंड the minimum value, ठीक है। अब और एक आपको क्वेश्चन दे दिया गया है फाइंड the maximum value, ठीक है। अब आपके पास दो क्वेश्चन दिए गए हैं। खैर अभी आप इसको अलग अलग करके समझिएगा ताकि आपको ये समझना आसान हो। फर्ज करें अभी आपके लिए सिर्फ ये एक क्वेश्चन है फाइंड the minimum value, और आपको इसके अंदर दो वैल्यूज दी गई हैं 10 और 8। तो अभी आपने क्या करना है, आपके पास ये देखें एक स्टेटमेंट दी गई है यहाँ पे, ये आपकी स्टेटमेंट है, ठीक है, कि आपने मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है। ये आपके पास दो कंडीशंस हैं कि आपने बताना है कि इन दोनों में से कौन सी कंडीशन जो है वो ठीक है, क्या मिनिमम वैल्यू ठीक है या मैक्सिमम वैल्यू। तो यहाँ पे देखिए, जब आपके एक स्टेटमेंट के अंदर दो कंडीशंस दी जाती हैं और आपने इन दो कंडीशंस में से सिर्फ एक को चुनना होता है तो वो उसे हम कहते हैं if else statement का एग्जैक्ट यूज, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे मैक्सिमम वैल्यू है, सो अगर यही चीज़ें आप यहाँ पे रखें 10 और 8, तो आप यहाँ पे 10 का चूज़ करेंगे। अगर आप यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आप 8 का चूज़ करेंगे। तो यानी कि आपके पास दो चीज़ें गिवन थी और आप एक चीज़ को चुन रहे हैं, सो ये आपकी कहलाती है if else statement. अब इसकी एग्जांपल मैं एक और चीज़ से आपको समझाता हूँ। जैसे सपोज करें कि आप एक सड़क के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं और आपको एक ही जगह के ऊपर पहुँचने के लिए, यानी कि फिनिश पॉइंट पर पहुँचने के लिए आपके पास दो रास्ते हैं। आप यहाँ तक आ गए हैं, अब यहाँ से आपके पास दो रास्ते हैं कि यहाँ तो आप इधर से होके यहाँ पे आ जाएं या फिर आप सीधे जो है वो यहाँ से इस तरह आ जाएं।
अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस तरफ जा रहे हैं या आप इस रास्ते से आ रहे हैं। दो रास्ते गिवन हैं, उनमें से किसी एक रास्ते की तरफ आप ट्रेवल करके आ रहे हैं तो ये आपका कहलाता है if else statement. अब बिल्कुल इसी तरह होगा कि आपके पास मल्टीपल कंडीशंस दी गई होंगी एक ही स्टेटमेंट के अंदर और आप उनमें से चीज़ सिर्फ एक चीज़ को चुनेंगे तो ये आपकी कहलाएगी if else statement. चलिए कोडिंग के साथ प्रैक्टिकली समझते हैं इस चीज़ को। यहाँ पे फाइल के ऊपर क्लिक करते हैं, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, Java with Marvin, Java application, next के ऊपर क्लिक करते हैं और java की हमारी क्लास फोर है उसको हम लोग यहाँ पे आज डिस्कस कर लेते हैं, java क्लास फोर। सो मैं इसको यहाँ पे इस तरह लिख लेता हूँ Java class four. So I think so ये ऑलरेडी मेरे ख्याल से बनाई हुई है मैंने, तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ कुछ इस वे के अंदर, या java फोर कर लेता हूँ चलें, और यहाँ पे इसको सेव कर देता हूँ। ठीक है, ओके हो गया। अब मैं यहाँ पे इसको कट कर देता हूँ, इसको भी कट कर देता हूँ। ये सारे कमेंट हैं और मैं आपको ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कस करवा चुका हूँ, और ये मैं जो मेरी स्ट्रिंग लाइन है इसको भी मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। ठीक है, अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि if else का जो स्पेशली जो है वो यूज़ कहाँ पे किया जाता है। देखें, जब आप if else का स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं तो मोस्टली कुछ ही जगह के हैं जहाँ के ऊपर आप if else का स्पेशली यूज़ करते हैं। जैसे कि जब आपने दो नंबर में से फाइंड करना हो कि लेस देन कौन सा है, दो नंबर में से फाइंड करना हो ग्रेटर देन कौन सी वैल्यू है, दो नंबर में से फाइंड करना हो कि क्या दो नंबर इक्वल है या नहीं इक्वल, तो कुछ इन जगह के ऊपर आप if else का ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब मैं आपको सिंटैक्स ऑफ बता देता हूँ if else statement. So syntax of if statement सबसे पहले हम देखेंगे, उसके बाद हम लोग एल्स के ऊपर बात करेंगे। तो if statement के अंदर क्या होता है कि एक सिंगल स्टेटमेंट जो है वो दी जाती है आपको, मतलब एक स्टेटमेंट के अंदर आपको दो कंडीशन दी जाएंगी और उसमें से आपने बताना होगा कौन सी स्टेटमेंट चलेगी और कौन सी स्टेटमेंट नहीं चलेगी। चलिए इसको प्रैक्टिकली हम लोग यहाँ पे देखेंगे। अभी फिलहाल के लिए हम लोग जस्ट इतना ही यहाँ पे लिख रहे हैं और अभी हम लोग सिर्फ सिंटैक्स के ऊपर बात कर रहे हैं पर्टिकुलर। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे इफ का कीवर्ड लिखूंगा इसके सिंटैक्स के अंदर, उसके बाद मैं यहाँ पे दूंगा पैरेंथेसिस, उसके अंदर मैं डालूंगा इसकी कंडीशन और यहाँ पे करली ब्रेस लगा के मैं यहाँ पे लिखूंगा इसकी ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट। अगर आपने कोई भी पहले प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ी है तो आपको इस चीज़ का बहुत अच्छे तरीके से भावना होगा। अगर आपने मेरा ही सी प्लस का कोर्स वॉच किया है तो आपको इन चीज़ों की बिल्कुल अच्छे तरीके से ग्रिप होनी चाहिए, तभी आपको इन चीज़ों का आगे एडवांस लेवल के ऊपर जाके यूज़ करना आएगा। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है if else statement का और लूप्स वगैरह का, जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है एडवांस लेवल के ऊपर जाके। ठीक है, अब मैंने यहाँ तक कमेंट किया था, मल्टी लाइन कमेंट का यूज़ किया था जो ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर। तो अभी हम लोग यहाँ पे इसका कोडिंग के अंदर यूज़ करके देखते हैं कि विदाउट कमेंट हम इसका यूज़ कैसे करेंगे। सपोज करें मेरे पास यहाँ पे एक वैल्यू है ट्वेंटी और मैं आपको बताऊंगा कि ट्वेंटी जो है वो लेस देन है या ग्रेटर देन है। इसके लिए मैं यहाँ पे देखें, सबसे पहले मैं बनाऊंगा एक स्टेटमेंट और स्टेटमेंट के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि ट्वेंटी जो है वो ग्रेटर देन प्रिंट होना चाहिए, लेस देन जो है वो प्रिंट होना चाहिए। सबसे पहले हम लोग सादा इसको प्रिंट करके देखते हैं कि ट्वेंटी ग्रेटर देन एट, ठीक है, जो कि आपको भी पता है और मुझे भी पता है। सो मैं यहाँ पे सिंपली इसको सिस्टम डॉट out dot print L N करके इसको जो है सिंपली यहाँ पे प्रिंट करूँगा और मैं इसके अंदर कहूँगा कि यहाँ पे ये कौन सी लाइन प्रिंट हो जाए कि twenty is greater than eight. अब मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर बताया था कि जो चीज़ आप एज it is print करवाना चाहते हैं वो आप इस तरह डबल कोट के अंदर लिखते हैं, इसे हम लोग स्ट्रिंग भी बोलते हैं, ठीक है। अब मेनली जो इफ के अंदर यूज होता है ना वो होता है इस कंडीशनल ब्लॉक का, कि अगर तो ये कंडीशन ठीक हो जाती है तो आपका ये वाला जो ब्लॉक है जो आप करली ब्रेस के अंदर लिखा होता है वो चीज़ एग्जीक्यूट हो जाती है। अगर आपकी ये कंडीशन रॉन्ग हो जाती है तो जो इसके अंदर लिखा है वो एग्जीक्यूट नहीं होता। तो चलिए इसको रन करके चेक करते हैं हम लोग। यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे रन करता हूँ और जैसे मैं इसको यहाँ पे रन करूँगा तो आप देखिएगा क्योंकि ये कंडीशन बिल्कुल ठीक है तो मेरे पास ये ट्वेंटी is greater than eight जो है वो प्रिंट होकर सक्सेसफुली स्क्रीन के ऊपर आ जाना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब मैं इसको मैं यहाँ पे कट कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे कमेंट के अंदर ऐड कर देता हूँ, ठीक है, कुछ इस वे के अंदर। ओके हो गया, सेव कर लेते हैं यहाँ पर इसको, मैं दोबारा से रन करके आपको चेक करवा देता हूँ। समटाइम क्या होता है कि java के अंदर गार्बेज वैल्यू स्टोर हो जाती है, तो अभी यहाँ पे देखिए हमारे पास कोई भी जो है वो वैल्यू पड़ी नहीं हुई नहीं है, हमने सारा कुछ जो है क्लियर कर दिया है। ओके, अब हम दोबारा से उसको रन करके चेक करेंगे। इस तरह मल्टीपल स्टेटमेंट का अब हम यूज़ करने वाले हैं। सपोज करें अब मैं वही वैल्यू दोबारा से लेता हूँ ट्वेंटी ग्रेटर देन एट, ठीक है, लेकिन इस बार मैं थोड़ा सा इसको चेंज करता हूँ और इस बार मैं दो स्टेटमेंट का यूज़ करूँगा, system dot out dot print L N. Okay, और इस बार सबसे पहली स्टेटमेंट मैं कहूँगा ट्वेंटी is less than eight, और मैं यहाँ पे भी लेस देन का साइन लगा लेता हूँ, और एक में मैं कहूँगा ट्वेंटी is greater than eight, ठीक है जी। सो ये कंडीशन बन गई। अब मैं यहाँ पे इसको लिख भी लेता हूँ ट्वेंटी is greater than eight. अब ये चीज़ मैंने इसलिए लिखी है कि काफ़ी लोग ये भी सोच रहे होंगे कि शायद ये पहले आ रहा है इसलिए ये पहले प्रिंट हो जा रहा है, बट ऐसा कुछ नहीं है। वो बेसिकली इस कंडीशन को देखेगा, अगर मेरी पहली कंडीशन ठीक होगी तो ये वाला लाइन प्रिंट कर देगा, अगर मेरी दूसरी वाली कंडीशन ठीक होगी तो वो ये सेकंड लाइन वाली लाइन प्रिंट कर देगा जो कि इस ब्लॉक के अंदर पड़ी हुई है, ठीक है। ओके हो गया। तो चलिए अभी रन करके इसको चेक करते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट है वो डिस्प्ले होके आता है स्क्रीन के ऊपर। तो रन करते हैं इसको यहाँ पे, तो मेरी जो सेकंड वाली लाइन है वो हमारे पास यहाँ पे प्रिंट होनी चाहिए कि ट्वेंटी is greater than eight, ठीक है जी। ये देखें ओके हो गया। अब यहाँ तक मेरे ख्याल से आप बात समझ गए होंगे। अब इफ और एल्स के अंदर काफ़ी लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि if else बस इतना का इतना सही फर्क होता है इफ के अंदर और एल्स के अंदर। के देखें देखें सिक्के के दो रुख होते हैं, राइट ना। अब अगर हेड नहीं है तो टेल है, यानी कि अगर एक तरफ सिक्का नहीं गिरा तो जाहिर है वो दूसरी तरफ गिरेगा। अगर हमारे पास यहाँ पे एक स्टेटमेंट दी जाए कि इफ ट्वेंटी लेस देन एट, जो कि नहीं है, ट्वेंटी लेस देन तो एट नहीं है, ये बात आपको भी पता है, मुझे भी पता है, क्योंकि ये वाला लाइन सही है दूसरी, क्योंकि ट्वेंटी जो है ग्रेटर देन एट है। तो अब बजाय इसके कि मैं दोबारा से लिखूँ इफ, उसके बाद मैं दोबारा से कंडीशन बनाऊँ, क्यों ना मैं ऐसा काम करूँगा, ये जो मैंने पहले स्टेटमेंट लिखी है दूसरी स्टेटमेंट ऑटोमेटिकली उसका ऑपोजिट ही होगी। जाहिर है कि अगर ये हेड नहीं है तो ये ऑलरेडी उसका ऑपोजिट होगा, तो ये आपका टेल होगा। तो ये वाली जो चीज़ होती है हम कहते हैं if else statement कि अगर आपकी वो चीज़ इफ के अंदर लाई नहीं कर रही तो डेफिनेटली वो चीज़ कहाँ पे है, वो आपकी एल्स स्टेटमेंट के अंदर पाई जा रही है। तो अब अगर तो ये वाला स्टेटमेंट ठीक होगा तो ये चलेगा, अगर नहीं होगा तो फिर ये आपका एल्स वाला स्टेटमेंट रन करेगा। ये मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ, दोबारा से सेव कर लें और इसको रन करके आपको मैं चेक करवा देता हूँ। ठीक है जी, दोनों में कोई फर्क नहीं होता, सिमिलर होती हैं दोनों चीज़ें, यहाँ पर ही देखें। ठीक है, मेरे ख्याल से अब ये बात भी यहाँ तक समझ गए होंगे। सो यही बेसिकली if else का यूज़ है जो मैंने आपको यहाँ पे करके दिखा दिया है। मजीद भी मैं कुछ एग्जाम्पल्स के साथ आपको यहाँ पे इसका यूज़ करके दिखा देता हूँ। चलिए एक और एग्जाम्पल के साथ इसको समझते हैं। मैं यहाँ पे इसको अगेन से रन कर लूँ एक बार और इसको रिफ्रेश कर लूँ ताकि मेरा कोई जो डाटा है वो यहाँ पे वो सारा क्लियर हो जाए। ठीक है जी, ओके। अब हम दोबारा से इसको रन करके चेक करेंगे, एक मजीद एक डिफरेंट तरीके के साथ इसको रन करते हैं, एक नया प्रोग्राम यहाँ पे बनाते हैं। मैं यहाँ पे एक वेरिएबल लेता हूँ, उसको मैं कोई वैल्यू सेट कर देता हूँ ट्वेंटी, एक अनदर वेरिएबल लेता हूँ, उसको मैं वैल्यू सेट करता हूँ थर्टी। अब इन दोनों को कंपेयर करते हैं दोबारा से। सबसे पहले if statement, और मैं इसके अंदर कहता हूँ A less than B, A less than B है, बिल्कुल है, ठीक है, ओके। अब कंडीशन बना लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं और यहाँ पे टैब दबा लेते हैं कि A is less than B, clear है, ओके। अब इसके अंदर बनाएंगे एल्स, तो एल्स लगाते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि अब आपको कंडीशन बनाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली यहाँ पे साउट लिखें और A is greater than B, right. So ये बड़ा सिंपल सा मैंने आपको प्रोग्राम बना के दिखाया। ये भी अगेंस्ट इसको रन करके चेक कर लें आप यहाँ पे, तो आपका ये सक्सेसफुली यहाँ पे प्रिंट हो जाना चाहिए। ठीक है जी, कि अब देखें आपके पास आपको समझ आ रही है कि ए जो है वो लेस देन बी है, क्लियर है। अब इसको मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ, इसको मैं सेव करता हूँ और अब मैं थोड़ी सी ना वैल्यूज़ को चेंज करता हूँ। ए को मैं वैल्यू बढ़ा देता हूँ और बी की वैल्यू जो है मैं कम कर देता हूँ। अब इसको अगेन से सेव करता हूँ और यहाँ पर रन करके देखते हैं कि अब देखते हैं हमारे पास क्या होता है। अब देखिए क्या आ रहा है, A is greater than B. अब आपको पता है कि ए जो है वो तो ग्रेटर देन हो गया बी से, हो गया ग्रेटर देन बी। कैसे हो गया वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहले हमारे पास रिजल्ट ऑपोजिट था क्योंकि ए जो है उसकी वैल्यू हमने लेस देन रखी थी, अब हम लोगों ने ए की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन कर दी है, तो अब हमारे पास कुछ डिफरेंट रिजल्ट जो है वो डिस्प्ले होकर आ रहा है, यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। ठीक है जी, सो मेरे ख्याल से आप if else statement को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। फिर भी कोई जहन में क्यूरी हो, कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जी। अल्लाह हाफिज़ और अस्सलाम वालेकुम।